नमस्कार साथियों, मैं आपका साथी Dinesh Bohra. इस वक्त की बड़ी खबर से आपको मैं बता रहा हूं। दरअसल आप देखिए, बाड़मेर विधानसभा से BJP का अभी तक कोई प्रत्याशी घोषित नहीं किया है। आज जो सूची आई थी उसमें भी नाम नहीं था, लेकिन इसी बीच एक बड़ी जानकारी निकल कर आ रही है जिससे मैं आपको इस वक्त रूबरू करा रहा हूं। प्रियंका चौधरी ने अभी अभी मैसेज कर कर आधा घंटा पहले ही अपने समर्थकों को यह बताया है कि प्रियंका चौधरी है वो बाड़मेर विधानसभा सीट से BJP से अपना नामांकन पत्र दाखिल करने वाली है। जी हां, इस वक्त की ये बड़ी खबर आप देखिए किस तरीके से दो दिनों से लगातार बाड़मेर विधानसभा सीट को लेकर घटनाक्रम चल रहा था। इस बात का आप अंदाजा इससे लगाइए कि बाड़मेर सीट को BJP ने पूरी तरीके से होल्ड पर कर दिया है, क्योंकि आप देखिए BJP की तीन सूची आ चुकी है। तीसरी सूची में ऐसा कहा जाता था कि बाड़मेर का नाम जरूर होगा, प्रियंका चौधरी है उसमें सबसे टॉप पर चल रही थी, लेकिन प्रदेश से भी नाम भेजा गया था। लेकिन दो तमाम घटनाक्रम हुआ दो दिन का, और उसी बीच ये जो मैसेज आया हुआ है और ऐसा कहा गया है कि अल्प समय के अंदर, मतलब शॉर्ट नोटिस के ऊपर सभी लोगों को ये मैसेज है व्हाट्सएप पर भेजा जा रहा है। प्रियंका चौधरी है, ऐसा बताया जाता है दिल्ली से है, वो आज या आज रात को या कल सुबह या दोपहर के आसपास बाड़मेर आ जाएगी। और उसके बाद में तीन तारीख को कल मेवाराम जैन है वो यहां से पर्चा दाखिल कर रहे हैं। चार तारीख को प्रियंका चौधरी अपना नामांकन पत्र दाखिल करेगी। दरअसल क्या कुछ इस मैसेज के अंदर लिखा गया है वो मैं आपको बता देता हूं। आप देखिए, इसमें लिखा गया है कि नमस्कार, राम राम सा, आप सभी को आमंत्रित करते हुए अत्यंत हर्ष हो रहा है कि मैं प्रियंका चौधरी भारतीय जनता पार्टी बाड़मेर विधानसभा से दावेदारी हेतु अपना नामांकन पत्र चार ग्यारह दो हजार तेईस को सुबह साढ़े दस बजे दाखिल करूंगी और बाकायदा उसके लिए एक बड़ा शक्ति प्रदर्शन है। मैंने तीन दिन पहले ही ट्विटर पर बताया था कि प्रियंका चौधरी के समर्थकों ने अंदर खाने पूरी तैयारी कर दी थी और बताया गया साढ़े दस बजे भगवती मेला ग्राउंड सिंदरी चौराहे पर विशाल जुलूस के साथ ही जिला कलेक्ट्रेट पहुंचा जाएगा। जी हां, बड़ी सी एक सभा रखी गई है और वहां पर ऐसा बताया जाता है बाड़मेर विधानसभा के साथ ही जो गंगाराम चौधरी इनके जो परिवार के पुराने ताल्लुकात है, चाहे वो बाहर आसपास के, और एक बड़ा शक्ति प्रदर्शन रखा गया है जिसके अंदर प्रियंका चौधरी है वो नामांकन पत्र दाखिल करेगी। आप सभी बाड़मेर विधानसभा के बड़े बुजुर्ग, युवा भाई, माताएं और बहनों से सहयोग और आशीर्वाद के लिए इस कार्यक्रम में पधार कर शोभा बढ़ाए। चार तारीख साढ़े दस बजे। दरअसल आप देखिए, ये प्रियंका चौधरी की ओर से अभी आधा घंटा पहले ही सभी जगहों पर मैसेज फॉरवर्ड किया जा रहा है और तमाम जो तैयारियां हैं वो शुरू कर दी गई है कि किसी भी हालत में। लेकिन अभी तक आप देखिए BJP ने अपने पत्ते नहीं खोले हैं कि आखिर बाड़मेर से कौन उम्मीदवार होगा। उससे बीच के अंदर प्रियंका चौधरी का नामांकन पत्र दाखिल करना कहीं ना कहीं क्या अंदर खाने को इशारा मिल गया है, या आप देखिए एक शक्ति प्रदर्शन कर कर BJP को ये एक मैसेज देने की भी तैयारी है। इन तमाम चीजों पर आप देखिए बाड़मेर विधानसभा का इतिहास रहा है पिछले तीन चुनावों से लगातार यहां पर विधायक मेवाराम जैन जीतते जीतते आ रहे हैं। और इससे पहले आप देखिए 2013 का विधानसभा चुनाव भी प्रियंका चौधरी ने लड़ा था, 2018 के अंदर दावेदार थी, लेकिन कर्नल सोनाराम चौधरी की एंट्री हो गई थी और उस कारण से प्रियंका चौधरी का टिकट कट गया था। और इस बार भी हालत है वो पिछले दो दिनों से कुछ मामला है वो फंस गया है और उस फंसने के चक्कर में बाड़मेर विधानसभा को होल्ड पर रख दिया गया है। लेकिन अब सीधे तौर पर प्रियंका चौधरी ने अपने इरादे हैं वो जाहिर कर दिए या अंदर खाने को इशारा मिला, इन तमाम चीजों को लेकर हमारी आप पर पल पल पर नजर रहेगी। कैमरे के पीछे नातू सिंह है, मैं आपका साथी Dinesh Bohra.